हेलो स्टूडेंट्स, आज जिस ब्रायोफाइट को हम पढ़ेंगे वो है मार्केंशिया। इससे पहले हम रिक्सिया के थैलस को पढ़ चुके थे। अब हम वेजिटेटिव स्ट्रक्चर ऑफ मार्केंशिया या मार्केंशिया के थैलस के बारे में स्टडी करेंगे। मार्केंशिया का जो नाम मार्केंशिया है वो फ्रांस के एक प्रसिद्ध बॉटनिस्ट थे निकोलस मार्केंट, या निकोलस मर्चेंट भी बोलते हैं हम, उनके नाम पर रखा गया था। और मार्केंशिया की लगभग पैंसठ विश्वव्यापी जातियां हैं और भारत में इसकी बारह से पंद्रह जातियां पाई जाती हैं। और इसमें से जो कॉमन स्पीशीज़ हैं वो Marchantia polymorpha, Marchantia palmata, Marchantia indica, Marchantia assamica, Marchantia geminata Bharat में पाई जाती हैं। अगर हम मार्केंशिया का सिस्टमेटिक पोजीशन देखें तो division Bryophyta, class Hepaticopsida, order Marchantiales, family Marchantiaceae and genus Marchantia. ये आपको थैलस दिखाई दे रहा है। This is the thallus of Marchantia, जिसके अंदर आपको रिप्रोडक्टिव स्टेज दिखाई दे रही है। ये जो थैलस है ये आप देखेंगे, ये जो स्ट्रक्चर्स हैं ये आपको लीफी लीफी स्ट्रक्चर्स दिखाई दे रही हैं। ये है मार्केंशिया का वेजिटेटिव थैलस और इसके ऊपर ये छतरियां दिखाई दे रही हैं आपको, अम्ब्रेला जैसी। These are basically the archegoniophore. क्या है ये? आर्किगोनियोफोर होते हैं। अब अगर हम जीनस के बारे में देखें तो ये जनरली टेरेस्ट्रियल या मॉइस्ट सॉइल के ऊपर, शेडी प्लेस पर, डैम सॉइल में, रॉक्स के ऊपर, मॉइस्ट या गीली रॉक्स के ऊपर, जो धाराएं हैं, जल धाराएं हैं, उनके किनारों पर ये जनरली पाई जाती है। और अगर हम इसका गैमेटोफिटिक जनरेशन को स्टडी करें तो उसका वेजिटेटिव स्ट्रक्चर डॉर्सी वेंट्रल होता है, प्रोमिनेंट मिडरिब होती है इसके अंदर, और अपेक्स के ऊपर ये काफ़ी डीप हो जाती है। आगे की तरफ इसमें एपिकल नॉच होती है, जैसे कि रिक्सिया में होती है वैसे ही एपिकल नॉच होती है। डायकोटोमसली ब्रांच्ड इसका थैलस होता है और जो मीडियन ग्रूव है या प्रोमिनेंट मिड रिब है उस पर गेमी, जो कि सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की स्ट्रक्चर्स होती हैं वो पाई जाती हैं। Sex organs special upright branches पे होते हैं, जो एंथ्रीडिया को बियर करते हैं उनको हम एंथ्रीडियोफोर कहते हैं, और जो आर्किगोनिया को बियर करते हैं उनको हम आर्किगोनियोफोर कहते हैं। जैसे कि आप इस डायग्राम में, इस फोटोग्राफ में देखेंगे, दिस इज़ आर्किगोनियोफोर। ये आर्किगोनियोफोर है, लंबा सा ये स्ट्रक्चर जिसके ऊपर ये पूरा आर्किगोनियोफोर स्ट्रक्चर है, अम्ब्रेला और ये लंबा स्ट्रक्चर जिसमें आर्किगोनिया पाई जाती हैं। आप आगे जब पढ़ेंगे तो ये चीज़ आपको एकदम क्लियर हो जाएगी। उसके बाद में ये गैमी है, this is gemma, this is gemma cup which is the type of asexual reproduction. ये गैमा thallus में ये जो गोल गोल स्ट्रक्चर्स दिखाई दे रहे हैं कटोरी जैसे, ये सारे गैमा है, thallus के अंदर पाए जाते हैं। अब अगर हम इसकी वेंट्रल सरफेस देखें, डोर्सल सरफेस तो आपने देख ली, वेंट्रल सरफेस देखें तो उसमें भी मीडियन ग्रूव होता है जिस पे राइजॉइड्स और स्केल्स अटैच्ड होते हैं सेंटर में। ये स्केल्स और राइजॉइड्स बीच में लगे होते हैं, रिक्सिया में यहाँ लगे थे स्केल्स, इसके अंदर सेंटर में लगे हुए हैं। स्मूथ वॉल्ड होते हैं, इनर वॉल स्मूथ होती है, लिविंग सेल्स होती हैं, fix the plant body to substratum. जो भी स्मूथ वॉल्ड राइजॉइड्स होते हैं वो प्लांट बॉडी को सबस्ट्रेटम पे फिक्स करने का काम करते हैं और जल और सॉइल के जो सॉल्युबल सब्सटेंसेस होते हैं, न्यूट्रिएंट्स होते हैं या सॉल्यूट्स होते हैं, उनको अवशोषित करने का काम करते हैं। दूसरे तरह के जो राइजॉइड्स हैं वो है ट्यूबरकुलेटेड राइजॉइड्स, जो कि पैग लाइक, जिनके अंदर इनर ग्रोथ्स होती हैं, उनके अंदर वाली वॉल के अंदर, as you can see here in this diagram, ये पैग लाइक स्ट्रक्चर्स हैं, ये these are tuberculated rhizoids, ये स्मूथ वॉल्ड राइजॉइड्स, ये ट्यूबरकुलेटेड राइजॉइड्स, ये ट्यूबरकुलेटेड राइजॉइड्स बाहर से दिखाई दे रहे हैं, ये पाए जाते हैं। और ये जो राइजॉइड्स होते हैं इनके अंदर प्रोटोप्लास्ट नहीं होता है। जब ये मैच्योर हो जाते हैं तो इसमें प्रोटोप्लास्ट नहीं होता, लेकिन शुरू में होता है। When they are young they contain protoplast and they help in retaining moisture in the ventral surface. Ventral surface के ऊपर मॉइस्चर, आर्द्रता को अवशोषित करने का काम करते हैं और जितने भी भाग है या जितना भी पोर्शन है उस thallus का, उसके अंदर पानी को बहुतायत में कैरी करने का काम करते हैं। इसके अलावा स्केल्स दो तरह के होते हैं, appendiculate and ligulate scales. Appendiculate scales आप देखेंगे, एपिक these are appendicul appendiculate, जिसमें एक अपेंडिकल लगा हुआ होता है नीचे का पोर्शन और उस पर ये लार्ज वेज शेप्ड स्ट्रक्चर होता है, अपेंडेज उसके टिप पे लगा होता है। और लिग्यूलेट में छोटी सी टंग की शेप की जीभ के आकार का होता है जिसके अंदर अपेंडेज नहीं लगा होता है। स्केल्स जो होते हैं वो म्यूसिलेज को सिक्रीट करते हैं और जो भी ग्रोइंग पॉइंट्स होते हैं ना, उन ग्रोइंग पॉइंट्स को सूखने से बचाते हैं। तो स्केल्स के अंदर क्या होता है, म्यूसिलेज सिक्रीट होता है और जो ग्रोइंग पॉइंट्स हैं उनको सूखने से बचाते हैं because of the presence of mucilage, desiccation से बचाते हैं। अगर हम thallus का इंटरनल स्ट्रक्चर देखें तो सबसे ऊपर एपिडर्मल रीजन होता है, well marked upper and lower epidermis, ऊपर अपर एपिडर्मिस और lower epidermis, this is upper epidermis, this is नीचे की तरफ लोअर एपिडर्मिस। लोअर एपिडर्मिस से राइजॉइड्स और स्केल्स निकलते हैं। अपर एपिडर्मिस में कुछ पोर्स होते हैं जिनको कि एयर पोर्स कहते हैं और ये एयर पोर्स गैसियस एक्सचेंज का काम करते हैं। उसके बाद आता है फोटोसिंथेटिक रीजन या फोटोसिंथेटिक जोन। तो ये जो ऊपर वाला हिस्सा है, this is photosynthetic region. अब अगर हम फोटोसिंथेटिक रीजन को देखें तो इसमें रेगुलरली अरेंज्ड एयर चैम्बर्स होते हैं जो कि कुछ पार्टीशंस या सेप्टा के द्वारा सेपरेटेड होते हैं और इसके अंदर कई सारे फोटोसिंथेटिक या एसिमिलेटरी फिलामेंट्स होते हैं। Each, each chamber has a large number of photosynthetic और assimilatory filaments arise from the floor of the air chamber. Air chamber की जो फ्लोर है उससे अराइज होकर के ये उसमें अंदर आ, ये फिलामेंट्स पाए जाते हैं जिनका काम क्या होता है, फोटोसिंथेसिस होता है। Then there is storage region. Storage region जो होता है वो compactly arranged colourless thin walled parenchymatous cells का बना हुआ होता है जो कि स्टार्च ग्रेन्स को और प्रोटीन बॉडीज़ को एब्जॉर्ब करते हैं। और कुछ सेल्स जो होती हैं इस एरिया की, स्टोरेज रीजन की, कुछ सेल्स में म्यूसिलेज और ऑयल बॉडीज़ पाई जाती हैं।
So this is about the internal structure of the thallus. इसका vegetate asexual mode of reproduction जिसमें गैमा है, फ्रेगमेंटेशन है और या death and decay of the older part है, वो सारी चीज़ें हम लोग आगे की वीडियो में पढ़ेंगे। So this is all for today. Thank you.